Hello, good morning, I am Manish. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे taxonomy टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस उतने ही इम्पोर्टेंट हैं जितने एक मनुष्य के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। क्योंकि मान लीजिए हम कोई गेम खेलने जा रहे हैं, ठीक है, या स्पोर्ट्स में गेम खेलने जा रहे हैं। मैं मान लेता हूँ एग्जांपल, अभी हम क्रिकेट खेलने जा रहे हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है, जब आप क्रिकेट खेलने जाते हैं तो आपको क्या पता होना चाहिए, उस गेम के रूल्स पता होने चाहिए। रूल्स मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि बॉलर ने किस एंगल से बॉल पकड़ी हुई है। यदि आप बैट्समैन हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बैट्समैन ने किस एंगल से क्या पकड़ी है, बॉल पकड़ी है। आपको पता होना चाहिए ये बॉल इन स्विंग होने जा रही है या आउट स्विंग होने जा रही है, या फिर ये बॉल ज़मीन पर कहाँ पे गिरेगी और मेरे को कितनी स्पीड से बैट घुमाना है ताकि क्या लगे, सिक्स लगे। ठीक वैसे ही जब भी आप किसी एग्ज़ाम में देने जाते हैं, जनरली कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने जाते हैं, तो आपको क्या पता होना चाहिए, उस एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बारे में क्या पता होना चाहिए, या फिर एक जनरल आइडिया होना चाहिए कि इस एग्ज़ाम में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी सिलसिले को बरकरार रखते हुए मैं आज इस वीडियो में सॉल्व करवाने जा रहा हूं अपने taxonomy टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि according to five kingdom classification protozoa are placed in. Five kingdom system के अनुसार से प्रोटोजोआ को किस किंगडम में रखा गया है? प्रोटिस्टा में, मोनरा में, फंजाई में या एनिमिलिया में? तो जैसा कि हम जानते हैं, जो हमारे प्रोटोजोआ होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे यूनिसेल्यूलर यूकारियोट, मतलब एक कोशिकी यूकारियोट्स होते हैं, और इनको हमने रखा गया है किसमें, प्रोटिस्टा में रखा गया है। अब देखते हैं फाइव किंगडम के बारे में। तो ये जो फाइव किंगडम वाला क्लासिफिकेशन दिया था ये किसके द्वारा दिया गया है, आर एच विटेकर के द्वारा। ठीक है, कब दिया गया है, 1969 में। ठीक है, और ये हमारे जो आर एच विटेकर भाई साहब हैं ये कौन हैं, ये हैं हमारे अमेरिका के ecologist, E C O L O G I S T, ecologist. ठीक है, और इन्होंने पांच किंगडम जो क्लासिफिकेशन दिया है उसमें क्या-क्या है, सबसे पहले आता है मोनरा, फिर आता है प्रोटिस्टा, फिर आता है फंजाई, फिर आता है प्लांटे, और फिर क्या आता है, एनिमिलिया। इसमें मोनरा में हमने रखे हैं सबके सब बैक्टीरिया या साइनोबैक्टीरिया या मैं कहूँ माइकोप्लाज्मा, ठीक है। बाकी जो प्रोटिस्टा है, प्रोटिस्टा में रखे हैं एक कोशिकी यूनिसेलुलर यूकारियोट्स, ठीक है। फंजाई में इन्होंने क्या रखे हैं, मल्टी सेलुलर यूकारियोट्स होते हैं, या फिर मैं ये कहूँ इसमें क्या रखे हैं, फंजाई या फंगस जितने भी हैं वो रखे हुए हैं इस फाइलम में, इस किंगडम में। या फिर और जो हमारे प्लांटे हैं इसमें क्या रखे हैं सारे प्लांट्स, और एनिमलिया में क्या रखे हैं सारे एनिमल्स, ठीक है। फिर चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है mycoplasma belongs to which kingdom. Mycoplasma किस किंगडम में आते हैं या किस जगत से संबंधित हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया माइकोप्लाज्मा को किस में रखा गया है, बैक्टीरिया के अंतर्गत या फिर बैक्टीरिया के साथ ही रखा गया है माइकोप्लाज्मा को। और साथ में ही कौन है हमारे साइनोबैक्टीरिया, जिसे हम क्या बोलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी। और ये तीनों हमारे किस में रखे गए हैं, किंगडम मोनरा में, M O N E R A. तो हमारे जो माइकोप्लाज्मा रखे गए हैं वो रखे गए हैं किंगडम मोनरा के अंतर्गत। अब देखते हैं बैक्टीरिया में और माइकोप्लाज्मा में थोड़ा डिफरेंस। तो देखो जो बैक्टीरिया हैं इन ये जो होते हैं सबसे छोटे, लेकिन इनसे भी छोटे कौन होते हैं, हमारे माइकोप्लाज्मा, ठीक है। और जो ये हमारे माइकोप्लाज्मा होते हैं, ये मान लो अगर इनके एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन मौजूद नहीं है तो तब भी ये जीवित रह सकते हैं, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब यह है जो माइकोप्लाज्मा है वो क्या होते हैं, इस पृथ्वी के सबसे छोटे जीवित प्राणी, और ये बिना ऑक्सीजन के भी या फिर जहाँ पे ऑक्सीजन मौजूद नहीं है ये वहाँ पर भी जीवित रह सकते हैं, ठीक है। ये बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं। अगर कहीं क्वेश्चन में पूछा जाए कि बैक्टीरिया या माइकोप्लाज्मा इनमें से छोटा कौन है, तो आपका आंसर कौन होगा, माइकोप्लाज्मा। अगर ऑप्शन में बैक्टीरिया है तो आप बैक्टीरिया पे ही करेक्ट आंसर टिक लगाओगे, ठीक है। और अगर माइकोप्लाज्मा दिया हुआ है बैक्टीरिया के साथ तो आपको आंसर क्या चुनना है, माइकोप्लाज्मा, ठीक है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है animals in which mouth develop opposite to blastopore. तो यार अब देख लो ब्लास्टोपोर का सीन क्या है। सीन यह है, जब मान लो जाइगोट होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनता है, जाइगोट। जाइगोट सिंगल सेल होता है, इसमें क्या होता है, माइटोसिस होता है, इससे सेल कितनी बनती है, दो।
दो से बनती हैं चार, चार से क्या बनती हैं? आठ सेल्स। हर बार सेल्स कितनी हो जाती हैं? डबल, मतलब दुगनी होती हैं। आठ सेल बनने के बाद एक स्टेज होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? ब्लास्टुला। ठीक है, इसे बोलते हैं ब्लास्टुला। ब्लास्टुला के बाद हमारा क्या बनता है? गैस्ट्रुला। ठीक है, अब देखो ब्लास्टुला में बाहर की तरफ क्या होती हैं? सारी सेल्स जो होती हैं वो मौजूद होती हैं और उसके अंदर जो खाली जगह होती है उसे हम क्या बोलते हैं? Blastocoel, B L A S T O C O E L, क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसील। ठीक है, और ये क्या होता है? हॉलो मास, एक मतलब एक हॉलो मास होता है, जैसे आप बॉल देखते हैं ना, ठीक है, हॉलो मास होता है किसका? सेल का, मतलब अंदर खोखला होता है या कैविटी होती है जिसका नाम ब्लास्टोसील है, उसके चारों तरफ क्या होता है? सेल होती है। ठीक है, तो जैसे आप बॉल देखी होगी ना, आपने प्लास्टिक की बॉल देखी होगी जिसे बच्चे खेलते हैं, वो भी क्या होती है? बाहर प्लास्टिक होता है और अंदर क्या होती है? खाली। सेम वैसे ही हमारा क्या होता है? ब्लास्टुला। फ़र्क यह है कि जहाँ पे बॉल में प्लास्टिक होती है वहाँ पर क्या होता है? इसमें सेल, और अंदर जो खाली जगह है उसको हम किस नाम से जानते हैं? ब्लास्टोसील के नाम से। ठीक है, अब यार अब देखते हैं, मैं आपको ब्लास्टुला बता चुका हूँ। अब देखते हैं जब ब्लास्टुला में डिफ्रेंशिएशन होता है तो हमारा क्या बनता है? गैस्ट्रुला। या मैं बोलूँ ब्लास्टुला में सेल्स का जो हमने बोला था कि चारों तरफ इसके सेल होती हैं, इन्हीं सेल का क्या होता है? अरेंजमेंट होता है। ठीक है, और अरेंजमेंट में हमारी क्या बनती हैं? तीन जर्म लेयर, जो कि हमारी क्या होती हैं? एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। ठीक है, सबसे बाहर की तरफ जो होती है हमारी वो होती है हमारी एक्टोडर्म, बीच में जो होती है उसे हम क्या बोलते हैं? मीजोडर्म, और सबसे अंदर क्या होती है हमारी? एंडोडर्म। ठीक है, ये तीन होती है हमारी प्राइमरी जर्म लेयर। अब देखो, अब ये तीन लेयर जब थोड़ा अरेंजमेंट होता है या इनके अरेंजमेंट में चेंजेस होती हैं तो हमारे पास एक स्ट्रक्चर बनता है जिसको हम क्या बोलते हैं? गैस्ट्रुला। ठीक है, अब इसमें अरेंजमेंट ये होता है, बाहर की तरफ इसमें जो होती है वो होती है हमारी क्या? एक्टोडर्म। ठीक है, यहाँ पर जो होती है इस तरफ ये जो सेल्स होती हैं इनको हम बोलते हैं मीजोडर्म। ठीक है, और इसके बीच में अंदर की तरफ जो ये होती हैं ये होती हैं हमारी एंडोडर्म। ठीक है, क्या होती है? एंडोडर्म। और जो बीच में ये हमारी खाली जगह जिसको हम बोलते हैं, इसका हम ने ब्लास्टुला में क्या नाम दिया था? ब्लास्टोसील। लेकिन जो अभी हमारा है यहाँ पर जो होती है इसको हम क्या नाम देते हैं? Archenteron, A R C H E N T E R O N, archenteron. ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा इसको बड़ा करके समझाता हूँ। देखो अभी हमने इतना पढ़ लिया, इतना पढ़ लिया ना, ये जो हमारी सेल्स है इसे हम बोलते हैं हमारी मीजोडर्म। ये जो बाहर की है इसको बोलते हैं एक्टोडर्म, और ये अंदर साइड की है इसे क्या बोलते हैं? एंडोडर्म। और इसमें बीच में हमने बात करी जो हमारी कैविटी होती है इसे हमने क्या बोला? आर्किएंट्रॉन। ठीक है, तो जो हमारा ये वाला जो रीजन है, यहाँ पे जो आप ये गैप देख रहे हैं इन दो मीजोडर्म के बीच में, इस जगह को हम जनरली क्या बोलते हैं? Blastopore. B L A S T O P O R E, blastopore. ठीक है, उस ऑर्गेनिज्म में, या मैं बोलूँ वो प्राणी जिसमें ये ब्लास्टोपोर से क्या बनेगा? Mouth, M O U T H, mouth. ठीक है, या फिर मैं आपको ना और सिंपल सा समझाता हूँ थोड़ा, ताकि डायग्राम में आपको कोई दिक्कत ना रहे। ठीक है, लेबलिंग नहीं करूँगा ताकि ताकि दिक्कत ना हो। ठीक है, ये मैंने आपको बताया, ये क्या मैंने इसको नाम दिया आपको ब्लास्टोपोर का, जिसमें ये ब्लास्टोपोर से क्या बनेगा? माउथ। ठीक है, मतलब ब्लास्टोपोर से क्या बनेगा? मुंह। तो हम इसे क्या बोलेंगे? ये हमारे ऑर्गेनिज्म क्या होंगे? Protostomia, P R O T O proto S T O M I A, Protostomia हम इनको बोलेंगे। ठीक है, जिनमें ब्लास्टोपोर से क्या बने? माउथ। अब मान लो किसी ऑर्गेनिज्म में एक तरफ मुंह है तो दूसरे तरफ क्या होगा उसका? एनस होगा। ठीक है, मतलब माउथ से किसी चीज़ को वो खाएगा तो एनस से तो अपनी बॉडी से बाहर भी निकालेगा ना, है ना। तो इसलिए अगर ब्लास्टोपोर क्या बनाएगा? माउथ, तो माउथ के सामने क्या होगा? एनस। तो हम इस प्राणी को क्या बोलेंगे? ये कौन से हमारे? प्रोटोस्टोमिया। ठीक है, और जनरली हमारे ये होते हैं इन वर्टिब्रेट्स। ठीक है, इन वर्टिब्रेट्स में हमारा क्या होता है? ब्लास्टोपोर से क्या बनता है? माउथ। ठीक, अगर मान लो ये मेरा जो ब्लास्टोपोर है ये क्या बना रहा है मेरा? एनस। ब्लास्टोपोर से क्या बन रहा है मेरा? एनस। और एनस के सामने वाला पार्ट मेरा क्या बना रहा है? माउथ। ठीक है, मतलब अपोजिट हो रहा है। तो मैं इसको क्या बोलूँगा? ये मेरे हैं ड्यूटेरोस्टोमिया। ठीक है, अपोजिट होगा तो ड्यूट्रोस्टोमिया होगा। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ इन दोनों में प्रोटियोस्टोमिया और ड्यूट्रोस्टोमिया में डिफरेंस। तो देखो, मैंने आपको बताया प्रोटोस्टोमिया, प्रोटोस्टोमिया, और दूसरा क्या बताया मैंने आपको? ड्यूट्रोस्टोमिया। प्रोटोस्टोमिया में क्या बनता है? जो हमारा ब्लास्टोपोर होता है उससे क्या बनता है? सीधा माउथ बनता है। तो ऑब्वियसली बात है अपोजिट पार्ट पे क्या बनेगा इसका? एनस बनेगा। ड्यूट्रोस्टोमिया में जो ब्लास्टोपोर है ये हमारा क्या बनाता है? एनस बनाता है। ठीक है, सीधी सी बात है, इसके अपोजिट साइड पे क्या होगा? माउथ होगा।
प्रोटोस्टोमिया में आते हैं जितने भी हमारे क्या होते हैं, इनवर्टिब्रेट्स। तो ड्यूट्रोस्टोमिया में हमारे वो आते हैं जो सब क्या हों, वर्टिब्रेट्स हो, मतलब कशेरुकी हों, ठीक है, वर्टिब्रेट्स आते हैं हमारे इसमें। अब इनवर्टिब्रेट्स के इसमें एग्जाम्पल कौन से हैं, तो वो है हमारे एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का संघ जो आता है किसमें आता है हमारा, प्रोटोस्टोमिया में आता है। और ड्यूट्रोस्टोमिया में कौन कौन से आएंगे, वो आएंगे हमारे इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डाटा और कॉर्डाटा, ठीक है, ये तीनों आते हैं किसमें, ड्यूटेरोस्टोमिया में, ठीक है। ये था पूरा इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। मुझे नहीं लगता है कि इस क्वेश्चन को आपको कहीं और से देखने की ज़रूरत है इतना समझाने के बाद, ठीक है। तो चलिए अपने क्वेश्चन के बाद। क्वेश्चन में हमसे पूछा है एनिमल्स में जिनमें माउथ बनता हो अपोजिट टू ब्लास्टोपोर, मतलब ये हमारा ब्लास्टोपोर है, इसके सामने क्या बनेगा, माउथ, मतलब हमारे ब्लास्टोपोर से क्या बनता है, एनस। तो अभी मैंने आपको बताया वो जब ब्लास्टोपोर से एनस बने तो हम उसे क्या बोलते हैं, ड्यूट्रोस्टोमिया, ठीक है। कहानी मैं आपको बता चुका हूँ, नहीं समझ में आया थोड़ा बैक कर लीजिए और समझ लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने दिया था। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का मतलब होता है द्विनाम पद्धति। तो ये हमारी दी है किसने, कैरलस लिनियस ने, और इन्हीं को बोला जाता है father of taxonomy, T A X O N O M Y, father of taxonomy. अब ये taxonomy है क्या? Taxonomy एक ऐसी साइंस है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी भी प्लांट, एनिमल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या देते हैं, नाम देते हैं, या फिर उनकी क्या करते हैं, नेमिंग। दूसरा क्या करते हैं, उनको डिस्क्राइब करते हैं, उनके बारे में बताते हैं। और तीसरा क्या करते हैं, उनको क्लासीफाई करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। तो taxonomy के अंतर्गत हम किसी भी प्लांट को, एनिमल को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, उनको नाम देंगे, उनको डिस्क्राइब करेंगे और उनको क्लासीफाई करेंगे। अब क्लासीफाई किस में करेंगे, species, genus, family, order, class, phylum, division या फिर किंगडम में। इन सब में क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया फादर ऑफ taxonomy कौन है हमारे, कैरलस लिनियस। और जो हमारा ये taxonomy शब्द है ये किसने दिया है, ए पी डी कैंडोले ने, C A N D O double L E, Candolle ने दिया है। कब दिया है, 1813 में दिया है, ठीक है, 1813। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है हर्बीवोरस सी मैमल बताओ वो कौन से ऑर्डर में आता है। जो हमारा सी मैमल है और हर्बीवोरस हो वो हमारे किस में आता हो, ऑर्डर में, तो उसका हमारा ऑर्डर बताना है। तो वो हमारा ऑर्डर क्या है, साइरेनिया। इस साइरेनिया ऑर्डर के अंतर्गत हमारा क्या आता है, ये आता है कौन, हर्बीवोरस सी मैमल, जिसमें हमारे क्या क्या आते हैं। एक आता है sea cow, S E A C O W, sea cow, और एक हमारा दूसरा नाम है D U N G dung wang, W A N G wang, ठीक है, या डंग वैंग, ठीक है। ये सब दोनों किस में आते हैं, हमारे सी मैमल में आते हैं, ठीक है। तो फिर चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे जो पूछा गया है वो बोला है कि जो टर्म Biology है वो किसने इंट्रोड्यूस किया था, या फिर जो शब्द Biology किसने दिया था, तो वो दिया था हमारा लैमार्क और ट्रेविनेरिस ने, ठीक है। The term biology was introduced by Lamarck and Treviranus. और फादर ऑफ Biology कौन होते हैं, Theo sorry father of biology हैं हमारे Aristotle, A R I S T O T L E, father of biology हैं एरिस्टोटल। और फादर ऑफ जूलॉजी भी कौन है हमारे, Aristotle. Father of zoology Z double O L O G Y, ये दोनों क्या है हमारे, एरिस्टोटल भाई साहब हैं। और जो मैं आपको थियोफ्रेस्टस के बारे में बता रहा था तो वो है हमारे father of botany, Theophrastus, P H R A S T U S, Theophrastus क्या है, फादर ऑफ बॉटनी। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये कुछ टर्म दिए हुए हैं, जीनस, फैमिली, स्पीसीज, ऑर्डर और वैरायटी। इन सबको आपको सही ऑर्डर में लिखना है। तो जैसा कि आपको पता है सबसे पहले आता है स्पीसीज, फिर आता है जीनस, फिर आता है फैमिली, फिर आता है ऑर्डर। लेकिन बात फंसी है इस वैरायटी पे, ठीक है, कि वैरायटी कहाँ आता है, ठीक है, या किस जगह पे आता है। तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, वैरायटी आता है, सबसे पहले आएगा वैरायटी, फिर आएगा स्पीसीज, फिर आएगा जीनस, फिर आएगा फैमिली, फिर आएगा ऑर्डर, ठीक है। तो वैरायटी कहाँ आएगा सबसे पहले। तो जैसे ही हम अपना ऑप्शन देखेंगे तो हमारा फोर्थ ऑप्शन में क्या है, वैरायटी सबसे पहले है, मतलब यही क्या है हमारा इसका करेक्ट आंसर। और एक टर्म मैं आपको और बता देता हूँ, जो टर्म है कल्टीवर, मतलब एक वर्ड है C U L T I V A R. जो ये कल्टीवर शब्द है ना, जैसे वैरायटी आता है स्पीसीज से पहले, वैसे ही कल्टीवर कहाँ आता है? वैरायटी से पहले यहाँ पे आएगा कल्टीवर। हो सकता है अभी तक नहीं पूछा गया, हो सकता है कभी पूछ ले, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि जिसने ये वीडियो देखी हो उसका क्या हो, ये क्वेश्चन सही हो। सबसे पहले आएगा कल्टीवर, फिर आएगा वैरायटी, फिर आएगा स्पीसीज, फिर आएगा जीनस, फिर आएगा फैमिली, फिर आएगा ऑर्डर, फिर आएगा इसके आगे क्लास, फाइलम, डिवीजन, फिर लास्ट में क्या आएगा हमारा किंगडम, ठीक है। तो फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि ये जो हमारे टेरोस्पोंजिया हैं ये किस सब क्लास में आते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको ये सब बताया ना, स्पीसीज, फैमिली, ऑर्डर, क्लास, तो यार देखो जब भी तुम ऑर्डर की बात करोगे ना तो या फिर क्लास की बात करोगे तो इसमें सब क्लास मतलब इनकी एक सब कैटेगरी भी आ जाती है, ठीक है। तो जो हमारे टेरोस्पोरेंजिया को पूछा है तो ये आते हैं हमारे जू मैस्टिगोफोरा में। अब ये जू मैस्टिगोफोरा होते क्या हैं? तो ये जू मैस्टिगोफोरा होते हैं जिनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, या फिर हम इनको दूसरे नाम से बोलते हैं जू फ्लैजिलेट। जू फ्लैजिलेट भी इनको बोला जाता है, ठीक है। इनमें क्या प्रेजेंट होता है? फ्लैजिलम प्रेजेंट होता है। फ्लैजिलम बोलो या फ्लैजिला बोलो एक ही बात है। और फ्लैजिलम जो होता है वो लैटिन वर्ड से लिया गया है और इसका मतलब क्या होता है? Whip like, W H I P, whip like structure, ठीक है, जो कि किस में हेल्प करता है? लोकोमोशन में क्या करता है? हेल्प करता है किसी भी ऑर्गेनिज्म की। लोकोमोशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जाने में, दूसरी जगह जाने में क्या करता है? मदद करता है, ठीक है। और ये आते किस में हैं? ये आते हैं हमारे प्रोटिस्टा में, P R O T I S T A, Protista में। और एक दो मैं आपको चाहिए इनके बारे में और बता देता हूँ। जो जू मैस्टिगोफोरा है इसमें आता है, कौन आता है हमारा? एक आपने बीमारी के बारे में पढ़ा होगा स्लीपिंग सिकनेस, या मैं बोलूँ अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस, वो होती है किससे? ट्रिपेनोसोमा गैम्बियन से, या फिर ट्रिपेनोजोमिया, ट्रिपेनोसोमा, और उसके आगे दूसरी स्पीसीज है B R U C E I brucei से, ठीक है। ये जो बीमारी है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस किससे होती है? इस ट्रेपोसोमा गैम्बियन से। और ये किस में आता है? ये जू मैस्टिगोफोरा में आता है, ठीक है, या फिर जू फ्लैजिलेट में आता है, ठीक है। और इस बीमारी को फैलाने वाला मॉस्किटो है वो कौन है, या फिर एक फ्लाई है वो कौन है? टी एस ई सी और T S E C, C C fly, ठीक है। और जिसका साइंटिफिक नेम जो होता है वो क्या होता है? Glossina, G L O double S I N A, Glossina, ठीक है। ये इसका क्या है? कैरियर, मतलब ये इस बीमारी को फैलाने में क्या करता है? मदद करता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से किस साइंटिस्ट ने या किस आदमी ने फॉसिल को माना है एविडेंस ऑफ इवोल्यूशन? इवोल्यूशन का मतलब होता है, जैसे हम बोलते हैं ना कि हम आज इंसान हैं तो हमारे पूर्वज क्या थे, आदि मानव थे या बंदर थे, फिर उसमें थोड़ा थोड़ा डेवलप हुआ, डेवलप होने के बाद आज हम क्या बने, इंसान बने। तो मतलब कहने का मतलब है, इवोल्यूशन का मतलब होता है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज होना बहुत सालों के बाद। इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, इवोल्यूशन। इसके लिए जो सबूत है ना, उस सबूत को माना गया था फॉसिल। मतलब फॉसिल एक जीवाश्म जिसे बोलते हैं, जीवाश्म क्या है, सबूत कभी भी इवोल्यूशन के लिए। ऐसा किसके द्वारा कहा गया था, तो ऐसा किसके द्वारा कहा गया था या माना गया था, वो कौन थे हमारे, जॉर्ज क्यूवियर थे। ठीक है, इन्होंने ही जीवाश्म को माना गया था, सबूत माना था जीवाश्म को इवोल्यूशन का। ठीक है, अब ये फॉसिल क्या होता है, फॉसिल का मतलब है जब भी कोई प्लांट या एनिमल मर जाता है और धरती की सतह के अंदर दब जाता है और दब जाने के लिए बहुत सालों बाद हाई टेम्परेचर या हाई प्रेशर होने के कारण ये किस में बदल जाए, किसी पत्थर में बदल जाए या किसी लिक्विड में बदल जाए, कहाँ, पृथ्वी के अंदर, तो हम इसे क्या बोलेंगे, फॉसिल बोलेंगे। ठीक है, चलिए फिर अगले क्वेश्चन में। उससे पहले एक बात और बता देता हूँ, जो हमारे जॉर्ज क्यूवियर हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, father of palaeontology, P A L E O N T O L O G Y, palaeontology. अब ये पैलियोन्टोलॉजी का चक्कर क्या है, तो देखो जो ये पैलियोन्टोलॉजी हमारा शब्द होता है, इसका मतलब होता है history of life on earth based on fossil. मतलब लाइफ की हिस्ट्री, मतलब जो जीवन का इतिहास का अध्ययन करना पृथ्वी पर फॉसिल के माध्यम से, तो हम उसे क्या बोलेंगे, पैलियोन्टोलॉजी। या हम पैलियोन्टोलॉजी में अध्ययन करते हैं मानव इतिहास का फॉसिल के संबंध में, ठीक है, या फिर फॉसिल के द्वारा। ठीक है, तो फिर चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है ये चारों ऑप्शन में से जो चारों ऑप्शन दिए गए हैं, हम इनमें से ये बताना है कि चारों सेम क्लास में जो आते हैं वो बताओ। तो देखो जो हमारा ग्लो वॉर्म है, सिल्क वॉर्म है, हाउस फ्लाई है या बेडबग है, ये चारों हमारे एक ही क्लास में आते हैं, जो कि क्या है हमारा arthropoda, A R T H R O P O D A, ये चारों हमारे किस में आते हैं, आर्थ्रोपोडा आते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जो हमारा ये एप्लीसिया है belongs to the class. Aplysia कौन से क्लास में हमें ने रखा गया है, या फिर जो हमारा एप्लीसिया है किस में आता है? तो ये आता है हमारा गैस्ट्रोपोड्स में, ठीक है। एप्लीसिया किस में आता है? गैस्ट्रोपोड्स में। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन के ऊपर, या फिर मैं आपको इसमें एक दो और बता देता हूँ। जो हमारे सिफेलोपोड्स आते हैं ये किस में आते हैं? ऑक्टोपस, या जो हमारे ऑक्टोपस हैं वो किस में आते हैं? सिफेलोपोड्स में आते हैं, ठीक है। और जो हमारा यूनियो है वो किस में आता है? बाई वेल्विया में आता है, ठीक है। तो चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है इनमें से कौन सा शब्द लैटिन भाषा से आए गए हैं। तो ये जो चारों शब्द हैं ये कहाँ से लिए गए हैं? लैटिन भाषा से। अगला क्वेश्चन है हमारा, लीनियस ने जो अपना बायनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर दिया था, जो द्विनाम पद्धति दी थी, वो सबसे पहले इनकी कौन सी किताब में क्या हुई है? प्रकाशित हुई है, ठीक है। तो इनकी जो किताब है जिसमें हमें बाइनोमियल नोमेनक्लेचर बताया गया था वो क्या थी हमारी? स्पीसीज प्लांटेरम। मतलब इस किताब में इन्होंने प्लांट को डिस्क्राइब करते हुए प्लांट के बारे में सबसे पहले क्या दिया था? नोमेनक्लेचर, ठीक है। नामांकन की जो पद्धति दी थी, द्विनाम पद्धति, वो प्लांट्स के लिए या प्लांट्स के संबंध में सबसे पहले किसने दी है? कैरलस लिनियस ने। और उनकी किताब का क्या नाम था? स्पीसीज प्लांटेरम। और ये पब्लिश्ड कब हुई थी? 1753 में, ठीक है। तो फिर चलते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज मतलब प्रजातियों की उत्पत्ति, ये जो नामक पुस्तक है ये कब प्रकाशित हुई है? तो ये हमारी कब प्रकाशित हुई है? ये हमारी प्रकाशित हुई है 1859 में, जो कि इसका क्या नाम है? ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, मतलब जो हमारी प्रजातियां हैं उनकी उत्पत्ति, ठीक है। तो फिर चलते हैं अब अपने अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा पहला फाइलम है एनिमल किंगडम का जिसमें होता है बायलेटरल सिमेट्री? बायलेटरल सिमेट्री का मतलब होता है एक ऑर्गेनिज्म मान लो ऐसा है, अगर मैं इसको बीच में से काटता हूँ तो जो इसके इस साइड वाला और इस साइड वाला क्या हो, दोनों सेम हो, ठीक है। बायलेटरल सिमेट्री का मतलब होता है एक ऑर्गेनिज्म को अगर मैं बीच में से काटूँ तो जो उसके दो भाग बने वो दोनों क्या हों, इक्वल हों, या फिर जैसा इस साइड है वैसा ही क्या हो, इस साइड भी हो, ठीक है। तो ये हमें सबसे पहले देखने को मिलता है प्लेटी हेलमाइंस में। किसमें? प्लेटी हेलमाइंस में, ठीक है। और इनमें क्या देखने को मिलती है? बायलेटरल सिमेट्री। और इनमें क्या होता है? ऑर्गन लेवल, मतलब इनमें क्या हो देखने को मिलते हैं हमें, ऑर्गन देखने को मिलते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जो हमारा टर्म या जो हमारा वर्ड है स्पीसीज, वो किसने दिया था या किसने चयन किया था? तो term species was given by John Ray. जो हमारा वर्ड स्पीसीज है वो दिया गया है जॉन रे के द्वारा। तो यार चलो मैं तुम्हारा इसका ना किस्सा ख़त्म करता हूँ। देखो सबसे पहले आता है स्पीसीज, फिर आता है जीनस, फिर क्या आता है फैमिली, फिर आता है हमारा ऑर्डर, फिर आता है क्लास, फिर आता है फाइलम, डिवीज़न या फिर किंगडम। ठीक है, ऐसे ही आता है। तो देखो स्पीसीज जो टर्म दिया है वो दिया है जॉन रे ने, जीनस जो टर्म दिया है वो भी दिया है जॉन रे ने, जो हमारा फैमिली टर्म दिया है ये भी किसने दिया है, जॉन रे ने। जो हमारा ऑर्डर टर्म दिया है ये दिया है कैरलस लिनियस ने। ठीक है, जो हमारा क्लास दिया है ये भी किसने दिया है, कैरलस लिनियस ने। फाइलम टर्म दिया है वो किसने दिया है, क्यूवियर ने, C U V I E R, Cuvier ने दिया है। ठीक है, तो मैंने आपको एक ही वीडियो में ये सब बता दिया। ठीक है, और एक शब्द इसमें और आता है जिसका नाम क्या है, T R I B E, tribe. ये कहाँ पर आता है? ठीक है, तो ये आता है हमारा जीनस और फैमिली के बीच में, ये क्या आता है, ट्राइब। ठीक है, जैसे हमारा स्पीसीज, जीनस, इसके बाद आएगा ट्राइब, फिर आएगा फैमिली, फिर आएगा ऑर्डर, फिर आएगा क्लास, फिर आएगा फाइलम, फिर आएगा किंगडम। ठीक है, स्पीसीज से पहले मैंने आपको क्या बताया, वैरायटी, और वैरायटी से पहले मैंने आपको क्या बताया, कल्टीवर। ठीक है, तो ये थे हमारे इसके हमने किस किस ने कौन कौन सा टर्म दिया है। जो अगला क्वेश्चन है वो हमसे पूछा गया है ऐसा कौन सा रेप्टाइल है जिसमें स्कल है सॉलिड रूफ। स्कल मतलब खोपड़ी के ऊपर क्या होती है, छत, और वो कैसी होती है, अविच्छिन्न होती है या अविच्छित्र होती है। ठीक है, तो जो हमारे कौन से होते हैं, ये जो हमारे इसमें पूछा है जो हमारे रेप्टाइल हैं इनके ऊपर क्या है, एक जो इनका स्कल है, खोपड़ी है, खोपड़ी के ऊपर क्या होती है, एक छत होती है। तो ये हमसे जो पूछा गया है वो उसमें होती है एनाप्सिडा में। एनाप्सिडा में जो इनकी कपाल होती है, कपाल की छत कैसी होती है, अविच्छिन्न। अगला क्वेश्चन है जो हमारा फादर ऑफ taxonomy कौन है, तो मैं आपको बता चुका हूँ कौन है, कैरलस लिनियस। इनको हम बोलते हैं father of taxonomy, Carolus Linnaeus है। डी कैंडोले जो हैं इन्होंने शब्द दिया था जो क्या था, taxonomy. डी कैंडोले ने taxonomy शब्द दिया है, लेकिन जो इसके जनक हैं वो हैं हमारे कैरलस लिनियस। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की और। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारा रेटिरोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस है, मतलब अधोगामी रूपांतरण विशिष्ट लक्षण जो है वो किसका होता है, तो वो होता है हमारा हेमी कॉर्डाटा का, या फिर हम कहते हैं किसका, हर्डमानिया का, H E R D M A N I A, Herdmania में हमको क्या देखने को मिलता है? Retrogressive metamorphosis, sorry Urochordata, Urochordata में आता है ना हमारा हर्डमानिया, ठीक है, ठीक है, यूरोकॉर्डेटा में आता है हमारा हर्डमानिया और इसी में हमको देखने को मिलता है रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट क्या है, सत्य है। पहला हमसे दिया गया है जो हमारे पाइसिस हैं, रेप्टाइल हैं, बर्ड हैं, वो क्या है, पोइकिलोथर्म्स, मतलब असम तापीय हैं। ठीक है, चलते हैं फिर अपने अगले स्टेटमेंट की ओर। अगला स्टेटमेंट है हमारा Pisces amphibian are reptile are anamniote, तो नहीं, ये भी हमारे एनएमनियोट नहीं होते हैं। अगला स्टेटमेंट हमारा एव्स मैमल और रेप्टाइल्स आर होम्योथर्म्स, तो नहीं, ये भी हमारी स्टेटमेंट क्या है, गलत। तो चलते हैं अपनी इसकी लास्ट स्टेटमेंट की। लास्ट स्टेटमेंट है हमारी reptile Aves and mammals are amniote, तो हाँ, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है हमारी और यही क्या है इसका करेक्ट आंसर। इसमें बोला है जो हमारे एमनियोट्स होते हैं या फिर A M N I O T A Amniota होते हैं, इसमें हमारे क्या आते हैं, रेप्टाइल आते हैं, एव्स आते हैं और कौन से आते हैं हमारे, मैमल्स आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा पेरीपेटस है वो कौन से क्लास में आता है, तो जो हमारा पेरीपेटस होता है वो किसमें आता है, ऑन्कियोफोरा में आता है हमारा पेरीपेटस। ठीक है, तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि जो हमारा स्मॉलेस्ट टेप वॉर्म है वो कौन सा है, तो जो हमारा स्मॉलेस्ट टेप वॉर्म है वो कौन सा होता है, इकाइनोकोकस। इकाइनोकोकस जो है ये होता है हमारा सबसे छोटा फीता कृमि। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और जो हमारा ये इकाइनोकोकस होता है इसको हम क्या बोल देते हैं, dog worm, D O G W O R M, इसको हम डॉग वॉर्म के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, या फिर इसको हम डॉग वॉर्म जो है ये भी बोलते हैं। ठीक है, इसके होते हैं दो होस्ट, जो ये इकाइनोकोकस है इसके होते हैं दो host, H O S T host. जो इसका पहला होस्ट होता है वो कौन होता है, डॉग, डी ओ जी, और ये होता है इसका डेफिनेट होस्ट। और दूसरा जो इसका इंटरमीडिएट होस्ट होता है वो कौन होता है, इसका भेड़ होता है, भेड़ होता है इसका इंटरमीडिएट होस्ट। ठीक है, या फिर कोई कैटल भी हो सकता है, कैटल जैसे हॉर्स, गोट या कैमल। ठीक, चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है इनमें से कौन सा कोरल नहीं है, तो हम जैसे कि हम जानते हैं जो हमारा ये साइनिया होता है, साइनिया कोई भी कोरल नहीं है। बाकी पिनेटुला, ट्यूबीपोरा और ऑस्कुलिना ये तीनों हमारे क्या होते हैं, कोरल होते हैं। ठीक है, तो फिर चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, मतलब कोरल का मतलब है जो किस में रहते हैं, कॉलोनीज में रहते हैं। ठीक है, और वो किसकी बनी होती हैं, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है। ठीक है, किसकी, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती हैं हमारी इसकी कॉलोनीज। अगले क्वेश्चन की ओर जैसे ही हम चलते हैं तो वो हमारा है class Bivalvia is also called. जो हमारा क्लास बाइवेल्विया है, जो हमारा क्लास है जो बाइवेल्विया है उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो जो हमारा बाइवेल्विया है इसको हम किस नाम से जानते हैं, पेलिसीपोडा, पेलिसीपोडा के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारे एमनियोट्स do not include. तो हमने जैसे अभी पढ़ा था हमारे बर्ड्स, मैमल और रेप्टाइल क्या थे, एमनियोट, और ये हमारा क्या है, एमनियोट में नहीं आता है, तो यही क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमसे, इसमें से पूछा है limbless amphibian are placed in order, मतलब वो एम्फीबियन बताओ जो पाद विहीन है, उनमें लिम्ब नहीं प्रेजेंट होते हैं, उनको हमने किस में रखा गया है। तो उनको जो है हम किसमें रखते हैं, जो हमारे लिम्बलेस एम्फीबियन है इसको हम रखते हैं जिम्नियोफियोना ऑर्डर में। ठीक है, तो जिम्नियोफियोना होगा हमारा इसका, जिसमें लिम्बलेस एम्फीबियन रखे गए हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा इसका, वो है the group amniote includes, मतलब एमनियोटा में, मतलब एमनियोटा में कौन-कौन से आते हैं। ठीक है, तो जैसा हमने बताया हमारे रेप्टाइल, बर्ड और मैमल किस में आते हैं, एमनियोटा में। अगला क्वेश्चन है एलिमेंट्री कैनाल एब्सेंट, मतलब जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल है वो किस में मौजूद नहीं होती है। तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारे सिस्टोडा होते हैं, या मैं कहूँ जो हमारा टीनिया सोलियम होता है, इसमें जो हमारा एलिमेंट्री कैनाल जो है वो क्या होता है, एब्सेंट होता है, एलिमेंट्री कैनाल इनमें नहीं होता है, क्योंकि एलिमेंट्री कैनाल में जनरली क्या होता है, डाइजेशन, और ये जो अपना खाना पहले ही डाइजेस्टेड खाना, मतलब ये क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं ह्यूमन बॉडी में, मतलब बड़े सिंपलेस्ट फॉर्म में फूड को लेते हैं, तो इनमें डाइजेशन की आवश्यकता नहीं होती है। तो जब डाइजेशन की आवश्यकता नहीं होगी तो एलिमेंट्री कैनाल भी उपस्थित नहीं होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है in which kingdom prokaryotic organism were placed by Whittaker. तो प्रोकार्योटिक की हम जब भी बात करेंगे तब तक हमारी किसकी बात आएगी, बैक्टीरिया की, और बैक्टीरिया को रखते हैं हम मोनरा ग्रुप में। अगला क्वेश्चन है horn toad belong to class, मतलब सिंग वाला मेढक किस वर्ग से संबंधित है? तो जो हमारा हॉर्न टोड, जो हमारा मेढक होता है, वो क्या होता है? एक रेप्टाइल होता है, या फिर एक क्या होता है? लिजर्ड होता है। Lizard, L I Z A R D, lizard होता है, ठीक है, वन हॉर्न टोड। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो लीनियर सिस्टम है of plant classification is based on, वो किस पे बेस्ड था? मॉर्फोलॉजिकल एनाटॉमी कैरेक्टर पे, इवोल्यूशनरी ट्रेंड पे, फ्लोरल कैरेक्टर पे या नन ऑफ the above. तो मैंने आपको बता दूं, जैसा कि है लीनियस ने दिया था आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, तो वो जो हमारा बेस्ड होता है वो किसमें बेस्ड होता है? फ्लोरल कैरेक्टर के ऊपर बेस्ड होता है, ठीक है। तो फिर चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है आर्की बैक्टीरिया में क्या चीज़ एब्सेंट होती है। तो जब भी हम बात करेंगे आर्की बैक्टीरिया में तो उसमें सेल वॉल में पेप्टाइडोग्लाइकन देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कारपेंटर आंट्स, जो हमारी कारपेंटर आंट्स है belongs to which of the following order. Carpenter ants को हम किस ऑर्डर में रखते हैं? तो चलिए देखते हैं इसके ऑप्शंस। पहला ऑप्शन है न्यूरोप्लेटेरन, लेपिडोप्टेरा, प्लीकोप्टेरा या हिमनोप्टेरा। तो जैसा कि हम जानते हैं बड़ई चींटी जो हमने रखा गया है वो किस में रखा गया है? हिमनोप्टेरा ऑर्डर में। बड़ई चींटी का मतलब होता है जो भी हमारे घर में कारपेंटर होता है या कोई भी फर्नीचर होता है, ठीक है, या फिर कोई भी लकड़ी है, लकड़ी में ये क्या करती है, ये जो आंट होती है इसमें क्या करेगी, लकड़ी में एक छेद कर देगी, ठीक है, वो छेद करेगी और छेद के कारण क्या करेगी, उस छेद में जाकर अपना क्या बनाएगी, घोंसला बनाएगी, ठीक है। ये दीमक की तरह या टर्माइट्स की तरह पूरी लकड़ी को खाती नहीं है, ये क्या करती है, लकड़ी को खोखला करती है और उसके अंदर क्या करती है, अपना घोंसला बनाती है, ठीक है, इसीलिए इसको बोला जाता है कारपेंटर आंट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है इनमें से कौन सा क्या है बिल्कुल सही है डिसेंडिंग सीक्वेंस में टैक्सोनॉमिक कैटेगरी का, ठीक है। तो इसमें देखने का वर्ड है ये ट्राइब, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जो ट्राइब है हमारा कहाँ आता है, जीनस और फैमिली के बीच में। तो यहाँ पे आप देख लो, जहाँ पे भी आपको जीनस शब्द मिले या फिर इसमें कहाँ मिले, हम्म, जीनस और फैमिली के बीच में क्या दे रखा है, ट्राइब, तो इसका मतलब यही ऑप्शन क्या है हमारा, बिल्कुल सही है, ठीक। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है which one of the following Protozoa depicts the character of both plant and animal. इनमें से ऐसा प्रोटोजोआ बताओ जिसमें दोनों के गुण हो, प्लांट के भी और एनिमल के भी। तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारा क्या है, वॉल्वॉक्स। वॉल्वॉक्स में ये हमारा एक ऐसा प्रोटोजोआ है जिसमें प्लांट के गुण भी हैं और एनिमल्स के गुण भी हैं। ठीक है, प्लांट के गुण का कहने का मतलब है इसमें क्लोरोफिल मौजूद होता है। ठीक है, Volvox is equal to plant plus animals. अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा ड्यूट्रोस्टोम नहीं है? तो मैंने जैसे आपको बता चुका हूँ पहले, जो हमारे मोलस्का होता है, मोलस्का किस में आता है? प्रोटोसोमिया में। और प्रोटोसोमिया में क्या आता है हमारा? स्नेल। तो ये हमारा किस में आता है? प्रोटोसोमिया में। ये ड्यूट्रोसोमिया का एग्जाम्पल नहीं होगा। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है इनका सही ऑर्डर चुनो। ठीक है, Pila doctor K N Behl, Pheretima doctor S M Das, Herdmania doctor Beni Prasad, Palaemon doctor M S Mani या फिर high altitude doctor S S Patwardhan entomology. ठीक है, तो आपको जैसा है ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें कोड दे रखे हैं, जैसे ही आप इनको मैच करेंगे तो फिर आप क्या देखेंगे, आपको देखने को मिलेगा। तो जो हमारा ये क्वेश्चन है इसमें देखो, इसमें कुछ ना समझाने वाला काम नहीं है, इसमें सीधा याद करने वाला काम है। मतलब ये जो है पिला दिया है वो किस इसमें से साइंटिस्ट ने दिया है, वो आपको क्या करनी है, मैचिंग, ये आपको याद करना पड़ेगा। तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ए का थ्री, बी का वन, सी का टू, डी का फाइव, ई का फोर। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ड्यूट्रोस्टोम और प्रोटोसोम में जो एनिमल्स हैं वो किस चीज़ में डिफर होते हैं? तो उनमें क्या होता है, जो हमारा माउथ का पोजीशन है या एम्ब्रियोनिक ओरिजिन होता है माउथ में, उसी में क्या होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो जियोलॉजिकल एज है किसी भी रॉक की, मतलब किसी चट्टान की भूवैज्ञानिक आयु निर्धारित की जा सकती है, वो किससे की जा सकती है, वो की जा सकती है रेडियोमेट्रिक डेटिंग के कारण। उनसे हम किसी भी रॉक का, किसी चट्टान की जो है आयु बता सकते हैं। ठीक है, उसे हम हिंदी में बोलते हैं विकिरण मिति काल निर्धारण के द्वारा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि जो consider the following answer, in answer को कंसीडर करना है। इसमें हमसे पूछा गया है ए में दिया है यूनिसेलुलर, दो में मल्टीसेलुलर, तीन में प्रोकार्योट, चार में यूकार्योट, पाँच में विद प्लाज्मिड, छः में विदाउट प्लाज्मिड। हमसे पूछा गया है जो हमारे प्रोटिस्टा हैं ये क्या हैं। तो जैसा कि हमको पता है प्रोटिस्टा यूनिसेलुलर तो होते ही हैं, ठीक है, और क्या होते हैं हमारे यूकार्योट भी होते हैं, ठीक है। अब बात बची है विदाउट प्लास्टिड या विद प्लास्टिड में। तो जैसा कि हम जानते हैं ये हमारे इनमें प्लास्टिड भी मौजूद होता है, ठीक है, इनमें प्लास्टिड भी मौजूद होता है। तो अगर हम देखें तो हमारा फोर और फाइव, मतलब फाइव जो ऑप्शन है वो किस में है, सिर्फ एक ही ऑप्शन में। तो इसमें दिया है फोर, फोर का मतलब है यूकारियोट सही है, टू का मतलब क्या है मल्टी सेलुलर। इन्होंने यूनिसेलुलर नहीं मल्टी सेलुलर को करेक्ट दिया गया है, तो हम भी यही ऑप्शन को करेक्ट मानेंगे, क्योंकि अगर हम वन को यूनिसेलुलर लेते हैं तो फिर यहाँ पे आ रहा है प्रोकार्योट, जो कि हमारा निश्चित गलत है। थर्ड में प्रोकार्योट है, ये भी हमारा निश्चित गलत है, लेकिन इसमें दे रखा है वन और फोर, मतलब यूनिसेलुलर और यूकार्योट, लेकिन हमारा छूट जाएगा फिर प्लास्टिड वाला टर्म। ठीक है, तो इसीलिए हम ऑप्शन नंबर बी को क्या मानेंगे, बिल्कुल सही मानेंगे। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है the term taxon for the first time was used by. जो हमारा टर्म था टैक्सन, जो टैक्सन शब्द है ये सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया है, ये किसने किया है, अर्नस्ट मेयर ने ही जो हमारा टैक्सन नामक शब्द है ये क्या किया है, इस्तेमाल किया है। बाकी किसने क्या क्या किया गया है ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। और मेयर ने ये जो टर्म दिया है कब दिया है, उन्नीस सौ छब्बीस में दिया है। ठीक है, तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है concern with the nomenclature of organism. Organism के नामकरण पद्धति से कौन-कौन संबंधित हैं, तो जो हमारे आर एच विटेकर और जो हमारे स्ट्रिकलैंड, ये दोनों संबंधित होते हैं किससे, नामकरण पद्धति से। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है लीनियस is credited for, तो लीनियस को किस लिए दिया गया है या लीनियस किससे संबंधित है, हमारे बाइनोमियल नोमेनक्लेचर से। ठीक है, बाकी ऑप्शन हम देख लेंगे, ऑप्शन जो है वो हम देख लेते हैं। ऑप्शन में हमारा दिया गया है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, जो कि क्या है ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, तो यही हो जाएगा हमारा करेक्ट। अगला मतलब इस वीडियो का हमारा ये फाइनल क्वेश्चन है, उसमें हमसे क्या पूछा गया है, when specimen name exactly repeat generic name. मतलब हमको पता है कि जब हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर की बात करते हैं, किसी भी प्रजाति का नाम दो टुकड़ों में लिखा जाता है। पहले क्या आता है जीनस का नाम, फिर आता है स्पीसीज का नाम। इसमें बोला है जब जीनस का नाम भी सेम हो और स्पीसीज का नाम भी सेम हो तो हम उसको क्या बोलते हैं, तो हम उसको क्या बोलते हैं, टोटोनिम बोलते हैं। जहाँ पर जो जीनस का नाम हो वही एग्जैक्टली सेम किसका नाम हो, स्पीसीज का नाम भी हो। ठीक है, बाकी जो होमोनिम होता है, होमोनिम का मतलब होता है टाइप के आधार पर दो या दो से अधिक नाम जब दिए जाते हैं किसी प्राणी को तो हम उसे बोलते हैं होमोनिम। सिनोनिम का मतलब होता है name reject due to misuse. एक ऑर्गेनिज्म का नाम जो है हमने रिजेक्ट कर दिया मिसयूज के कारण। अगला क्वेश्चन है हमारा जो, या फिर अगला ऑप्शन है बेसोनिम। बेसोनिम का मतलब होता है इंट्रा स्पेसिफिक नेम है जिसमें प्रायोरिटी दी जाती है और रिफ्रेन किया जाता है ट्रांसफ़र इन न्यू टैक्सोन में। ठीक है, इसमें पूछा गया है जब इंट्रा स्पेसिफिक नेम है जो प्ले करता है प्रायोरिटी और उसको रिफ्रेन किया जाता है या ट्रांसफ़र किया जाता है अगले टैक्सोन में। ठीक है, जब आपको कोई ऐसी स्टेटमेंट मिले न्यू टैक्सन के लिए जहाँ पर लिखा हो तो आप वहाँ पे बेसोनिम ऑप्शन चुनेंगे। ठीक है, बाकी जब जहाँ पे दोनों चीज़ रिपीट होती हैं एग्जैक्टली सेम, वो क्या होगा हमारा टोटोनिम। तो ये थे हमारे इस वीडियो के क्वेश्चंस। ठीक है, और ये थे इस वीडियो के हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि आपके हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो गए, जो मैंने आपको बड़े विस्तार से बिल्कुल एक्सप्लेन करते हुए हर एक क्वेश्चन समझाया है। ठीक है, तो बाकी अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।